गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं राकेश झा और आज मैं लेके आया हूँ सामाजिक विज्ञान के महत्वपूर्ण नोट्स का भाग-2। तो आइए हम इसको समझें। 1848 के बाद यूरोप में राष्ट्रवाद का जनतंत्र एवं क्रांति से अलगाव होने लगा। राज्य की सत्ता को बढ़ाने के लिए रूढ़िवादियों ने अक्सर राष्ट्रवादी भावनाओं का इस्तेमाल किया। अक्सर यानी कि अधिकांशतः इन्होंने क्या किया, राष्ट्रवादी भावनाओं का इस्तेमाल किया। यद्यपि हालांकि हालांकि मध्यम वर्गीय मध्यवर्गीय जर्मन लोगों ने 1848 में जर्मन महासंघ के अलग-अलग इलाकों को जोड़कर एक राष्ट्र राज्य बनाने का प्रयास किया था, मगर इसे राजशाही और फौज की ताकत द्वारा मिलकर दबा दिया गया। इसके बाद प्रसा ने राष्ट्रीय एकीकरण के आंदोलन का नेतृत्व किया। तब प्रसा ने क्या किया, इस इन्होंने किया जर्मनी का एकीकरण। तो इसको हम समझते हैं जर्मनी का एकीकरण कैसे हुआ, इसके विभिन्न चरण कौन-कौन से थे। तो जो एकीकरण है, जर्मनी का एकीकरण, जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रसा के नेतृत्व में हुआ था, यानी प्रसा ने किया था। प्रसा के प्रमुख मंत्री ऑटोवन बिस्मार्क ने राष्ट्र निर्माण में मुख्य भूमिका अदा की। सात वर्ष के दौरान ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, फ्रांस से तीन युद्धों में प्रसा की जीत हुई और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हुई। 1871 में केसर विलियम प्रथम को नए साम्राज्य का राजा घोषित किया गया। जर्मनी के एकीकरण ने यूरोप में प्रसा को महाशक्ति के रूप में स्थापित स्थापित किया। नए जर्मन राज्य में मुद्रा, बैंकिंग एवं न्यायिक व्यवस्थाओं के आधुनिकीकरण पर जोर दिया गया। इसके बाद आगे हम चले तो आगे है अब इटली का एकीकरण। हालांकि इटली का एकीकरण पहले हुआ था, लेकिन यहाँ पे इस नोट्स में बाद में दिया हुआ है, तो इसको हम समझते हैं इटली का एकीकरण। इटली सात राज्यों में बटा हुआ था। 1830 के दशक में ज्यूसेपे मेत्सिनी ने इटली के एकीकरण के लिए कार्यक्रम प्रस्तुत किया। 1830 एवं 1848 के क्रांतिकारी विद्रोह असफल हुए। अठारह सौ उनसठ में फ्रांस से सार्डिनिया पीडमंट ने एक चतुर कूटनीतिक संधि की, की जिसके माध्यम से उसने ऑस्ट्रियाई बलों को हरा दिया। और फिर अंततः अठारह सौ इकसठ में क्या हुआ कि इमैनुअल द्वितीय को एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया। इसके बाद संधि प्रक्रिया इत्यादि चलती रही, इसलिए यहाँ पे अठारह सौ उनसठ से 1870 दिया गया है।
अब देखिए इसमें काबूर की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी, तो आखिर ये काबूर थे, थे कौन, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो सार्डिनिया पीडमंट का प्रमुख मंत्री था कौन? कौन काउंट कैमिलो दे काबूर। इटली के प्रदेशों को एकीकृत करने वाले आंदोलनों आंदोलन का नेतृत्व किया। हालांकि स्वयं न तो एक क्रांतिकारी था न ही जनतंत्र जनतंत्र में विश्वास रखने वाला। फ्रांस के साथ की गई चतुर संधि के पीछे काबूर का हाथ था, जिसके कारण ऑस्ट्रिया को हरा हराया जा सका एवं इटली का एकीकरण संभव हो सका। अब आगे देखिए, इसमें यह है जोसेफ गैरीबाल्डी। ये तस्वीर आप देख रहे होंगे, ये है जोसेफ गैरीबाल्डी। वह नियमित सेना का हिस्सा नहीं था। कौन? जोसेफ गैरीबाल्डी। इसने उसने इटली के एकीकरण के लिए सशस्त्र स्वयंसेवकों का नेतृत्व किया। 1860 में वे दक्षिण इटली और दो सिसिलियों के राज्य में प्रवेश कर गए और स्पेनी शासकों को हटाने के लिए स्थानीय किसानों का समर्थन पाने में सफल रहे। उसने दक्षिणी इटली और सिसिली को राजा इमैनुअल द्वितीय को सौंप दी और इस प्रकार इटली का एकीकरण संभव हो सका। अब बात करते हैं यूनान का स्वतंत्रता संघर्ष। यूनान का ने स्वतंत्रता संघर्ष किस प्रकार किया? तो यूनान ऑटोमन साम्राज्य का हिस्सा पंद्रहवीं शताब्दी से था। पंद्रहवीं शताब्दी यानी कह सकते हो चौदह सौ के आसपास, चौदह सौ के बाद का समय जो होता है वो पंद्रहवीं शताब्दी है। क्रांतिकारी राष्ट्रवाद सत के उदय ने, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद कब हुआ था? तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के साथ। तो क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के उदय ने यूनानी लोगों के मन में स्वतंत्रता की भावना को प्रज्वलित किया, यानी कि उसको जगा दिया। 1821 से वहाँ स्वतंत्रता के लिए संघर्ष शुरू हुआ और यूनान के लोगों को निर्वासन में रह रहे यूनानियों के साथ साथ पश्चिमी यूरोप के लोगों का भी समर्थन मिला। विभिन्न कवियों और कलाकारों ने भी स्वतंत्र स्वतंत्रता के लिए जनमत निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंग्रेजी के कवि लॉर्ड बायरन ने धनराशि एकत्र की एवं वह युद्ध के लिए भी गए, जहां 1824 में बुखार से उनकी मृत्यु हो गई। 1832 में कस्तुनतुनिया ने की संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र राज्य के रूप में मान्यता प्रदान की। अब इसके बाद अगर देखिए ब्रिटेन में राष्ट्रवाद किस टाइप का था। देखिए यूरोप में भी अलग अलग प्रकार से राष्ट्रवाद हमें दिखाई दिया। फ्रांस में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद हुआ, यानी क्रांति के बाद राष्ट्रवाद हुआ।
राष्ट्र, उसके बाद जर्मनी और आपके इटली, इन सब जगहों पर हम देखा राष्ट्रीय उथल पुथल के कारण जब वहाँ पे राष्ट्रवाद हुआ, यानी कि देश में राजनीतिक उथल पुथल के कारण। लेकिन ब्रिटेन का मामला कुछ इससे अलग है। राष्ट्रवाद यहाँ पे ब्रिटेन की अगर बात करें तो राष्ट्रवाद किसी उथल पुथल या क्रांति का परिणाम नहीं था, ये एक लंबी चलने वाली प्रक्रिया का परिणाम था। अठारहवीं शताब्दी से पूर्व ब्रिटेन एक राष्ट्र राज्य नहीं था। अठारह अठारहवीं शताब्दी से पहले, अठारहवीं शताब्दी का मतलब है कि 1701 से पहले ये ब्रिटेन राष्ट्र राज्य नहीं था, यहाँ पे राजशाही शासन था। आंग्ल राष्ट्र आंग्ल राष्ट्र ने अपनी शक्ति में विस्तार के साथ साथ अन्य राष्ट्रों व द्वीप समूहों पर विस्तार आरंभ किया। सोलह सौ अठासी में संसद ने राजतंत्र से शक्तियों को ले लिया। 1707 में इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिलाकर यूनाइटेड किंगडम ऑफ ब्रिटेन का गठन किया गया। सत्रह सौ अंठानवे में असफल विद्रोह के बाद 1801 में आयरलैंड को बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम में शामिल कर लिया गया। नए ब्रिटेन के प्रतीक थे, जो चिन्ह थे उसको खूब बढ़ावा दिया गया। अब हम समझ लेते हैं कि आखिर राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद ये क्या है। तो ये इसको बाल्कन समस्या के नाम से भी जाना जाता है। तो बाल्कन की अगर बात करें तो भौगोलिक एवं निर्जातीय रूप में से विभिन्नताओं का क्षेत्र था, जिसमें आधुनिक Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Slovenia, Serbia आदि शामिल थे। आधुनिक का मतलब जो इस समय है, इस समय में जो Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia और स्लोवानिया, सर्बिया आदि हैं, वो बाल्कन क्षेत्र में भौगोलिक रूप से जुड़े हुए थे, यानी भूगोल के अनुसार ये जुड़े हुए थे। इन क्षेत्रों में रहने वाले मूल निवासियों को स्लाव कहा जाता था। बाल्कन क्षेत्र का एक बड़ा हिस्सा ऑटोमन साम्राज्य के नियंत्रण में था। बाल्कन राज्य में रोमानी राष्ट्रवाद के फैलने और ऑटोमन साम्राज्य के विघटन से स्थिति काफ़ी विस्फोटक हो गई। एक के बाद एक उसके अधीन यूरोपीय राष्ट्रीयताएं उसके चंगुल से निकलकर स्वतंत्रता स्वतंत्रता की घोषणा करने लगी। जैसे जैसे विभिन्न स्लाव राष्ट्रीय समूहों ने अपनी पहचान और स्वतंत्रता की परिभाषा तय करने की कोशिश की, बाल्कन क्षेत्र गहरे टकराव का क्षेत्र बन गया। हर एक बाल्कन प्रदेश अपने लिए ज़्यादा इलाके की चाह रखता था।
इस समय यूरोपीय शक्तियों के बीच इस क्षेत्र पर कब्जा जमाने के लिए यूरोपीय शक्तियों के मध्य ज़बरदस्त प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन हुआ, और जिससे यह समस्या गहराती चली गई कि जिस कारण यहाँ विभिन्न युद्ध हुए, उसकी परिणति प्रथम विश्व युद्ध के रूप में हुई। प्रथम विश्व युद्ध यानी पहले विश्व युद्ध हुआ। अब इसके बाद हम जानते हैं राज्य की दृश्य कल्पना क्या थी। अठारहवीं एवं उन्नीसवीं शताब्दी में कलाकारों ने राष्ट्र को कुछ यूँ चित्रित किया जैसे वह कोई व्यक्ति हो। राष्ट्रों को नारी भेष में प्रस्तुत किया गया। राष्ट्र को व्यक्ति का जामा पहनाते हुए जिस नारी रूप को चुना गया वह असल जीवन में कोई खास महिला नहीं थी। यह तो राष्ट्र के अमूर्त विचार को ठोस रूप, अमूर्त मतलब जो जो कल्पना में हो उसको ठोस रूप देने का प्रयास था। यानी कि नारी की छवि राष्ट्र का रूपक बन गई। फ्रा, फ्रांस में फ्रांस में इसे मरियाना, इसका नाम ईसाई नाम मरियाना दिया गया, जिसने जनराष्ट्र के विचारों को रेखांकित किया। इसी प्रकार जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र का रूपक बन गई। फ्रैंकफर्ट संसद क्या था, इसके बारे में आइए हम समझें। जर्मन इलाकों में बड़ी संख्या में राजनीतिक संगठनों ने फ्रैंकफर्ट शहर में मिलकर एक सर्व जर्मन नेशनल असेंबली, सर्व जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान का फैसला किया। 18 मई 1848 को, 18 मई 1848 को अठारह सौ आठ सौ इकतीस निर्वाचित, यानी कि जो इलेक्टेड कैंडिडेट्स थे, प्रतिनिधि थे, ने एक सजे धजे जुलूस में जाकर फ्रैंकफर्ट संसद में अपना स्थान ग्रहण किया। यह संसद सेंट पॉल चर्च में आयोजित हुई। उन्होंने एक जर्मन राष्ट्र के लिए एक संविधान का प्रारूप तैयार किया, उसकी रूपरेखा तैयार किया। इस राष्ट्र की अध्यक्षता एक ऐसे राजा को सौंपी गई जिसे संसद के अधीन रहना था। जब प्रतिनिधियों ने प्रसा के राजा फ्रेडरिक विल्हेम चतुर्थ को राजा को ताज पहनाने की पेशकश की, यानी कि उसके लिए ये कहा कि इन्हें फ्रेडरिक विल्हेम चतुर्थ को राजा बना देना चाहिए, तो उसने इसे अस्वीकार कर दिया, यानी कि उन्हें ये कहा गया कि आपको राजा बनना चाहिए। बल्कि उन्होंने क्या किया कि उन राजाओं का साथ दिया जो निर्वाचित सभा के विरोधी थे। जहां कुलीन वर्ग और सेना का विरोध बढ़ गया, वही संसद का सामाजिक आधार कमज़ोर हो गया। संसद में मध्य वर्गों का प्रभाव अधिक था, जिन्होंने मजदूरों और कारीगरों की मांग का विरोध किया, जिससे वे उनका समर्थन खो बैठे। अंत में सैनिकों को बुलावा, बुलाया गया और असेंबली भंग की गई। इसके बाद राष्ट्रवाद के उदय में महिलाओं का योगदान देख लेते हैं। अधिकांशतः यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। राजनीतिक के संगठन का महिलाओं ने निर्माण किया, समाचार पत्रों का प्रकाशन किया गया, मताधिकार प्राप्ति के लिए इन्होंने संघर्ष किए, क्योंकि आपको, आपने अभी पढ़ा इसी चैप्टर में कि महिलाओं को राजनीतिक अधिकार नहीं दिए गए थे, इन्हें अवयस्क माना गया था, इन्हें पति या पुत्र के देखरेख में रहने का को कहा गया, तो इसके लिए इन्होंने संघर्ष किया। राजनीतिक बैठकों तथा प्रदर्शनों में हिस्सा लिया। यानी कि यहाँ से इसको पढ़ने के बाद एक चीज़ तो पता चल जाता है कि आज जो अपने आप को कहते हैं कि हम जो है ना सबके साथ समानता करते हैं, तो वहाँ पे भी महिलाओं को अपने अधिकार के लिए संघर्ष करना पड़ा। अब आगे देखें विभिन्न प्रतीक चिन्ह और उनके अर्थ। तो प्रतीक चिन्ह है जैसे टूटी हुई बेड़ियाँ, इसका महत्व है, यानी कि इसका अर्थ है आज़ादी मिलना। बाज छाप वाला कवच जर्मन समुदाय के प्रतीक शक्ति है। बलूत पत्तियों का मुकुट वीरता का प्रतीक है। तलवार मुकाबले की तैयारी, तलवार पर लिपटी जैतून की डाली शांति की चाह, काला लाल और सुनहरा तिरंगा उदारवादी राष्ट्रवादियों का ये झंडा था। उगते सूर्य की किरणें नए युग की शुरुआत। अब इसके बाद अंत में हम ये देखते हैं, कुछ ये तस्वीर आपको दिख रहा होगा। तो ये जो है यहाँ पे ये देख रहे होंगे, ये 1850 का डाक टिकट है, है जिसमें मरियाना की तस्वीर बनाई गई है, जो फ्रांसीसी गणराज्य का प्रतिनिधित्व करती है। अब यहाँ पे फिलिप वेट ने बनाया जर्मेनिया का यह चित्र, कब? 1848 में। इसे सेंट पॉल चर्च की छत से लटकना था, जहाँ फ्रैंकफर्ट संसद बुलाई गई। अब ये अलग-अलग प्रतीक चिन्ह हैं जिनका उपयोग राष्ट्रवाद के विकास के लिए किया गया। अब आगे देखिए प्रमुख कथन। देखिए दो मुख्य कथन हैं, ये दोनों ही मेटरनिख के ही कहे गए हैं। एक तो यह है कि जब इन्होंने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। और दूसरा मैत्सनी के बारे में इन्होंने मैत्सिनी के बारे में इन्होंने टिप्पणी की थी कि मैत्सिनी हमारी सामाजिक व्यवस्था के लिए सबसे व्यवस्था के लिए सबसे खतरनाक दुश्मन है। यहाँ पे के लिए होगा, व्यवस्था के लिए सबसे खतरनाक दुश्मन है।
आगे अब देखिए कुछ नए शब्दों को हम समझते हैं। निरंकुशवाद, ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसके सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता। कल्पनादर्श यानी कि यूटोपिया, एक ऐसे समाज की कल्पना जो इतना आदर्श है कि उसका साकार होना लगभग असंभव होता है। जनमत संग्रह, एक प्रत्यक्ष मतदान जिसके जरिए एक क्षेत्र के सभी लोगों से प्रस्ताव के को स्वीकार या <clears throat> अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है। रूढ़िवाद, ऐसा राजनीतिक दर्शन जो परंपरा, स्थापित संस्थानों और रिवाजों पर जोर देता है और तेज बदलावों के बजाय क्रमिक और धीरे-धीरे विकास को प्राथमिकता देता है। विचारधारा, एक खास प्रकार की सामाजिक और राजनीतिक दृष्टि को इंगित करने वाले विचारों का समूह। तो इस तरीके से हमने आज इस महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नोट्स को समझा और अगले भाग में यानी कि भाग तीन में हम महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर को जानेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।